Welcome student to commerce key to success. तो टुडेज टॉपिक NPO यानी we are discussing about non profit organisation. इस जो ये जो चैप्टर है इसमें 95% स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है या वो इस चैप्टर से बहुत ज़्यादा डरते हैं या उनसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते। तो मैंने सोचा है ये इस जो ये चैप्टर है इस पे मैंने अपनी तीन से चार वीडियोस बनाई हैं, पूरा कॉन्सेप्ट उसमें अच्छे से समझाया है, क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए हैं। तो आप जो मैं पार्ट्स बनाने वाली हूँ इस चैप्टर्स के वो सारे पार्ट्स आप देखें, फिर इस चैप्टर के आपको पूरे अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। फिर आप इजीली सारे बुक्स, जितनी बुक्स जो भी बुक्स होती हैं, चाहे वो एन सी ई आर टी पढ़ो चाहे आप डी के गोयल पढ़ो, कोई सी बुक आप रेफर करते हो उसके सारे क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। क्योंकि मैं आपको कॉन्सेप्ट बताने वाली हूँ कि NPO का कॉन्सेप्ट क्या है, फिर आपको इजीली सारे क्वेश्चन नॉर्मली आपसे सॉल्व हो जाएंगे। तो अपन स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, तो लेट्स बिगिन। तो मैंने बोला कि इस चैप्टर का पहले सबसे पहले अपन इसका नेम ही समझते हैं कि इसका नेम क्या बोल रहे हैं। यहाँ क्या लिखा हुआ है बेटा, Non Profit Organization. इसको हिंदी में अपन बोलते हैं गैर व्यापारिक यानी गैर लाभकारी संस्थाएं। यानी अपन ने बीएसटी की बुक में या अपन ने जो पढ़ा है सॉल्व प्रोप्राइटर में पढ़ा है, अपन ने पढ़ा है पार्टनरशिप में, कंपनी में पढ़ा है, ये जो सारी जो संस्थाएं होती है इनका मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट अर्न करना होता है। यानी फर्स्ट लाइन ही अपन ये पढ़ते हैं कि ऐसे ऐसा बिजनेस जिसका मोटिव क्या होता है, मतलब लाभ कमाना होता है, प्रॉफिट अर्न करना होता है, वही क्या कहलाता है, आपका बिजनेस कहलाता है। लेकिन अपन यहाँ क्या पढ़ रहे हैं, Non Profit Organization, मतलब ऐसी संस्थाएं जिनका मोटिव लाभ कमाना नहीं होता है वह Non Profit Organization कहलाती है। मतलब फर्स्ट लाइन से अपन इसके नेम से ही इसका एक कैरेक्टरिस्टिक्स निकलता है, मतलब ऐसी संस्थाएं जिनका मतलब जिनका जो मोटिव है वो प्रॉफिट अर्न करना नहीं है, वह Non Profit Organization कहलाती है। अब ये ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है अपन ने पढ़ तो लिया, इसके एग्जाम्पल्स क्या होते हैं। इसके एग्जाम्पल्स ये होते हैं जैसे एक ट्रस्टी हुआ अपना, या फिर जो धर्म वाली संस्थाएं होती है वो हुआ, हॉस्पिटल्स हुए, अपने मंदिर हुए, मस्जिद हुए, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे जो सोशल वेलफेयर के जो काम किए जाते हैं वह सभी चीज़ें क्या कहलाती है, Non Profit Organization कहलाती है। मतलब फर्स्ट फीचर आपको ये याद रखना है कि इसका जो मोटिव होता है वह प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता है। सेकंड मैं बता रही हूँ, मतलब जो इस संस्थाएं हैं या जो जैसे समझ लो कि मैं एक एग्जाम्पल लेती हूँ कि जैसे मैंने एक ट्रस्ट खोला, ट्रस्ट खोला, मेरा मोटिव प्रॉफिट अर्न करना नहीं है, मेरा मोटिव प्रॉफिट अर्न करना नहीं है, मेरा मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, यहाँ ऑब्जेक्टिव होता है सोशल वेलफेयर के लिए अपन कुछ काम कर रहे होते हैं, ना कि प्रॉफिट अर्न करना। यानी समझो मैंने एक ऑर्गन मतलब एक ट्रस्ट खोला, उसमें मेरा मोटिव क्या था कि मैं क्या करूँगी, जो भी पुअर स्टूडेंट्स हैं उनको फ्री एजुकेशन के लिए मैं क्या फ़ी पे करूँगी उनकी, और उनकी जो एजुकेशन है उनमें हेल्प करूँगी। यहाँ पे मेरा मोटिव क्या हो गया, उनको एजुकेट करना हो गया, यानी उसके लिए मैं चार्जेस नहीं लूँगी, मैं उनको क्या करूँगी, हेल्प करूँगी बस। यानी मैंने उनको क्या दी, सर्विस प्रोवाइड करी। या सर्विस वर्ड से भी बहुत सारी मीनिंग निकलते। एक सर्विस होती है, जैसे मैं किसी सलून पे जाऊँगी तो वहाँ मैं सेवाएं लूँगी, उसके बदले में मैं उनको चार्जेस दूंगी, वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। जहाँ पर फर्स्ट फीचर इसका बोलता है कि आपका मोटिव नॉन प्रॉफिट, मतलब आपका मोटिव जो होगा वो प्रॉफिट अर्न करना नहीं होगा। सेकंड है, आप क्या प्रोवाइड कर रहे हो, सेवा प्रदान कर रहे हो, यानी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो। मैंने क्या करा, उनको एजुकेट करने, मेरा मोटिव था कि मैं उनको एजुकेट करना चाहती हूँ बच्चों को, तो इसीलिए मैंने उनकी फ़ी सबमिट करी। देन मैंने इससे क्या करा, एक सोशल वेलफेयर के लिए काम किया, यानी समाज कल्याणकारी, मतलब कल्याणकारी कार्य किए। यानी अपन क्या समझेंगे, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ये हो गया, मतलब ये ऐसी संस्थाएं होती है जिनका मोटिव प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता, लाभ कमाना इनका उद्देश्य नहीं होता है, ऐसी कोई संस्था, या फिर वो क्या करिए, सर्विस प्रोवाइड करिए। यहाँ पे अपन गुड्स और जो भी प्रोडक्ट है इनको सेल या, या परचेज या सेल नहीं करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे अपन, सर्विस प्रोवाइड करेंगे, और वो सर्विस क्या होगी, सोशल वेलफेयर के लिए यहाँ पे काम करेंगे। बट ये संस्था ऐसे नहीं है अपन यहाँ पे परचेज भी करेंगे, जैसे मेरे को उनको बुक्स देनी है तो उसके लिए मुझे परचेज भी करनी पड़ेगी। तो वो मेरा, अपन जब बिजनेस में पढ़ते हैं, सोल प्रोप्राइटर में पढ़ते हैं, या फिर पार्टनरशिप या कंपनी बिजनेस समझ लो, जिसमें अपन क्या करते हैं, कुछ भी परचेज करते हैं जिसको अपन को रीसेल करना है, तो वो क्या कहलाता है, गुड गुड्स कहलाता है। अपना क्या कहलाता है, गुड्स कहलाता है। लेकिन यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। यहाँ पे क्या हो गया बेटा, अगर अपन कुछ खरीद रहे, खरीद भी रहे हैं तो उनको प्रोवाइड करने के लिए खरीद रहे हैं, तो वो क्या है, एक सोशल वेलफेयर के लिए यहाँ काम कर रहे हैं। अब यहाँ पे ये सब चीज़ें तो मैंने बोल दी। वहाँ पे तो क्या होता है, आपका इनकम का सोर्स होगा, आप परचेज करके लाओगे, उसमें प्रॉफिट ऐड करके क्या करोगे, सेल करोगे, उससे आपको प्रॉफिट होगा और आप आपकी क्या चलेगा, आपका बिजनेस रन करेगा। लेकिन यहाँ पे इनकम का सोर्स क्या होता है और एक्सपेंसेस क्या होते हैं, इनको भी अपन को समझना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे इनकम का सोर्स क्या होता है, जैसे समझो मैंने एक क्या कर दिया, ट्रस्ट बना लिया। अब ट्रस्ट तो मैंने बना लिया, अब यहाँ पे क्या होगा बेटा, एक ट्रस्ट मैंने क्रिएट करा, ट्रस्ट बनाया मैंने, ये समझ लो मैंने एक ट्रस्ट बनाया, एजुकेशन के लिए बनाया कि जिस कि मैं, मैं क्या करूँगी, एजुकेशन के लिए मैंने ट्रस्ट बनाया है और मेरे को लोगों को अब एजुकेट करना है, उनकी हेल्प करने के लिए मैंने ये क्या बनाया, ट्रस्ट बनाया। अब ट्रस्ट तो बन गया, ट्रस्ट तो क्या हो गया, बन गया। अब एक चीज़ और बताती हूँ, जैसे अपनी तीन संस्थाएं होती है, sole proprietor, partnership and company. जो आपका जो कंपनी एक्ट है, कंपनीज एक्ट 2013, जब इसका रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो अपनी क्या बनती है, कंपनी बनती है। अब जैसे ट्रस्ट है, ट्रस्ट भी अपना क्या करवा सकती है, रजिस्ट्रेशन करवा सकती है सेक्शन 8 के अनुसार। किसके अनुसार? सेक्शन 8 के अनुसार, जो कंपनीज एक्ट में है, सेक्शन 8 के अनुसार वह भी क्या करवा सकती है, अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकती है। ठीक है, अब समझो पहले मैंने ट्रस्ट बना लिया, ये तो मैं एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने बताया। एक मैंने क्या कर लिया, ट्रस्ट क्रिएट कर लिया। ट्रस्ट क्रिएट कर लिया तो यहाँ पे मुझे क्या, अब इनकम मेरे को इनकम किस सोर्स से होगी और एक्सपेंसेस क्या होगी, ये अपन समझते हैं इसके अंदर। अपन ने ये तो समझ लिया कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन संस्थाएं क्या होती है, प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता, कुछ भी नहीं होता भाई, इनकम कहाँ से होगी और एक्सपेंसेस क्या होंगे। अगर आप ये चीज़ें समझ जाएंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा चैप्टर। तो इसमें इनकम का पार्ट क्या होता है बेटा, इसमें इनकम का पार्ट होता है आपका डोनेशन हुआ, दान किसी ने दिया आपको तो वो इनकम हो गई आपकी, ठीक है। और इसमें क्या होता है, सबसे मेन जो रेगुलर डेली बेसिस पे अपन बोल सकते हैं, रेगुलर रेवेन्यू नेचर का अपन बोल सकते हैं इसमें, वो आपका होता है सब्सक्रिप्शन। क्या होता है? सब्सक्रिप्शन। क्या बोलते हैं इसको? सब्सक्रिप्शन बोलते हैं अपन, सब्सक्रिप्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? सब्सक्रिप्शन बोलते हैं, यानी चंदा। क्या होता है ये, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं अपन? चंदा बोलते हैं। अब जो ये चंदा होता है इसमें क्या होता है, जो मेंबर्स होते हैं इसमें भी क्या बनते हैं, मेंबर। जैसे कंपनी के मेंबर्स होते हैं वैसे भी इसमें क्या होते हैं, मेंबर्स होते हैं। मेंबर्स क्या करते हैं, जैसे वहाँ पे क्या होता है, जो शेयर होल्डर्स होते हैं तो वो क्या देते हैं, वहाँ पे जो शेयर्स खरीद लेते हैं और उसका जो जितने भी उसके फेस वैल्यूज़ होती है उसका पेमेंट करते हैं। वैसे यहाँ पे भी क्या होता है, अगर आप ट्रस्ट क्रिएट कर रहे हो तो यहाँ पे आप क्या बन सकते हो, मेंबर्स बन सकते हो। जैसे वहाँ शेयर होल्डर्स होते हैं वैसे यहाँ क्या होता है, मेंबर्स होते हैं। मेंबर्स क्या करेंगे, जो मेंबर्स होते हैं इनको बोलते हैं अपन सब्सक्राइबर। क्या बोलते हैं? सब्सक्राइबर बोलते हैं। जो सब्सक्राइबर होंगे वे क्या देंगे आपको, एक सर्टेन अमाउंट अपन डिसाइड कर देते हैं, मंथली या ईयरली वे क्या करते हैं उनको पे करते हैं, तो वहाँ से एक इनकम होती है। ये एक रेवेन्यू नेचर का है, क्योंकि ये अपन को जैसे भी उन्होंने डिसाइड करा है ट्रस्ट में, जो भी डिसाइड करा है कि आप मंथली वाला पेमेंट करोगे या फिर ईयरली जो भी है, ये सब्सक्रिप्शन कहलाता है। इससे क्या होता है, मेन इनकम ये होती है, ये रेवेन्यू नेचर की होती है, ठीक है, नॉर्मली। फिर और भी हो सकते हैं, जैसे डोनेशन आ गया अपन को कहीं से, अपन अच्छा सोशल वेलफेयर के लिए काम करते हैं तो लोग आगे और बढ़ेंगे कि हाँ भाई ये सोशल वेलफेयर के लिए काम कर रहा है, तो और भी अपने पास क्या आ जाएगा, डोनेशन आ जाएगा, या फिर अपने पास अपन ने ऐसा कुछ मटेरियल वगैरह खरीदेगा, न्यूज़पेपर आ रहा है उसको सेल आउट कर दिया, तो मतलब कुछ भी अपने पास अपने को सेल करा उससे, या फिर नॉर्मली जो अपने पास पड़ा था, या फिर किस कहीं से और से भी इनकम हो गई, तो ये सारी क्या होगी अपनी इनकम के पार्ट्स हो गए। एक्सपेंसेस क्या होंगे बेटा, मैंने कब क्या बोला, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, सोशल वेलफेयर के लिए काम करना। तो सोशल वेलफेयर के लिए काम करेंगे तो मतलब उन पे जो भी अपन खर्चा करेंगे वो सारा क्या कहलाएगा आपका, एक्सपेंसेस कहलाएगा।
तो यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आई NPO के बारे में कि ये क्या होता है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन तो होता है, इसका मोटिव प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता है, और ये क्या होता है, सोशल वेलफेयर के लिए काम किया जाता है, एक तरीके से सर्विस अपन प्रोवाइड कर रहे होते हैं। और इनकम कहाँ से आती है, अपनी इनकम आती है तो चंदा हुआ, डोनेशंस हुआ, ये बहुत सारे आप पढ़ोगे जब मैं इसकी टर्मिनोलॉजी पढ़ाऊँगी यानी शब्दावली पढ़ाऊँगी तब और भी अच्छे से आपको समझ में आएगा कि इनकी इनकम क्या होती है और एक्सपेंसेस क्या होते हैं। नॉर्मली मैंने आपको बता दिया। और एक्सपेंसेस क्या हो गए, यानी जो भी अपना मोटिव है उसके ऊपर क्या करेंगे अपन, खर्च करेंगे, ये आपके एक्सपेंसेस कहलाएंगे। तो अब हम क्या समझते हैं यहाँ पे, और एक और चीज़ समझते हैं कि डिफरेंस समझते हैं कि प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो होती है और जो नॉन प्रॉफिट और ऑर्गेनाइजेशंस होती है उनमें उनकी जो टर्म्स होती है या उनमें कोई अंतर होता है, उनकी अकाउंटिंग में कोई अंतर होता है, ये सारी चीज़ें अपन समझेंगे अभी। तो इस पर अपना नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एंड मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देती हूँ NPO अपना एंड प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ समझ लेना दोनों टर्म्स में अपन डिफरेंस देखेंगे, ठीक है। ये प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और ये आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। तो यहाँ पे सबसे पहले बेटा अपन देखेंगे अंतर। अब सबसे पहले आता है बेटा आपका कैपिटल वर्ड, ठीक है। आपका वर्ड क्या आ रहा है, कैपिटल। यहाँ पर क्या होता है, प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन अपन तीनों लेके चलेंगे, सोल प्रोप्राइटर हो, पार्टनरशिप हो, या आपका क्या हो, कंपनी हो। तो यहाँ पर कोई भी जो व्यक्ति है जो क्या कर रहा है, एक इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वह चीज़ क्या कहलाती है, कैपिटल कहलाती है, क्योंकि उसको उसके लिए क्या मिलेगा, रिटर्न मिलेगा। यानी यहाँ पे जो भी अब अगर कुछ भी इन्वेस्टमेंट किया है तो उस शब्द को अपन क्या बोलेंगे, कैपिटल। क्या बोलेंगे, कैपिटल। जो भी इन्वेस्टमेंट करा है, जो इन्वेस्टर होगा उसको क्या मिलेगा, उस कैपिटल पे क्या मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, जो भी डिविडेंड के रूप में मिल रहा है या पार्टनर्स कैपिटल, जिस मतलब तीनों ऑर्गेनाइजेशन में जिस भी रूप में उसको मिल रहा है वो क्या कहलाएगा, उसका प्रॉफिट कहलाएगा। और यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है वो क्या कहलाएगा, कैपिटल कहलाएगा। लेकिन अपन नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में इसमें कैपिटल वर्ड का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि इसका तो मोटिव है ही नहीं प्रॉफिट अर्न करना। तो यहाँ पर अपन क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पर इस कैपिटल को बोलेंगे अपन कैपिटल फंड। क्या बोलेंगे, कैपिटल फंड, क्योंकि ये एज ए अपने पास क्या है, फंड के रूप में है, ना कि अपनी ये कैपिटल है। यानी इस पे क्या होगा, केवल जिन्होंने कैपिटल, जैसे अपन को सब्सक्रिप्शन के रूप में या डोनेशन के रूप में जो भी उन्होंने वो सॉरी जो भी उन्होंने क्या दिया है अपन को, डोनेशन वगैरह जो भी अपन पढ़ेंगे आगे इसकी बेसिक टर्मिनोलॉजी, उसमें और भी अच्छे समझ में आएगा। तो ये क्या कहलाएगा अपना, ना कि कैपिटल नहीं बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, कैपिटल फंड है। ये क्या है, फंड है जिसको अपन सोशल वेलफेयर के लिए यूज़ में लेंगे, यानी जिस मोटिव से अपन ने अपना NPO बनाया है उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए इसको यूज़ करेंगे। यानी क्या कहलाएगा, कैपिटल फंड वर्ड का यहाँ यूज़ करेंगे। अब इसमें क्या होंगे, स्वामी वर्ड अपन ने सुना है, स्वामी, इसमें क्या बोलते हैं अपन, तीनों संस्थाएं बोल सकती हूँ मैं, सोल प्रोप्राइटर हो, पार्टनरशिप हो या आपका कंपनी हो। अरे आपको पता है उनके फीचर्स, उसके अकॉर्डिंग में क्या बन जाते हैं, स्वामी, यानी जिसने भी इन्वेस्टमेंट करा है वह उसका क्या होता है, जो भी वो बिजनेस कर रहा है उसका क्या कहलाएगा, स्वामी कहलाएगा। सोल प्रोप्राइटर में तो नॉर्मली कहलाएगा। अपन बोलते हैं सेपरेट एंटिटी तो कॉन्सेप्ट तो लागू होता है, लेकिन फिर भी वो उसका स्वामी कहलाएगा। यहाँ पे क्या होगा, स्वामी तो है, जो भी वो प्रॉफिट अर्न करेगा उसमें डिस्ट्रीब्यूट होगा, यानी यहाँ पे तो क्या होगा, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा। कोई प्रॉफिट अर्न करने के लिए नहीं है तो कोई प्रॉफिट भी नहीं होगा और ना ही कोई डिस्ट्रीब्यूट होगा। आपने सब्सक्रिप्शन दे दिया है और अभी वो डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा, यानी वो चीज़ तो आपको डिस्ट्रीब्यूटन डिस्ट्रीब्यूशन वाला जो अपन इसमें करते थे कैलकुलेशन, वो इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने यहाँ बोला कि यहाँ पे तो क्या होता है, अपन कौन से कॉन्सेप्ट पे अकाउंटिंग करते हैं, डुअल अकाउंटिंग सिस्टम, यानी डेबिट क्रेडिट सिस्टम पे क्या करते हैं अपन, अकाउंटिंग करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि अपन को जानना होता है कि अपने जो बिजनेस है उसमें कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, या अपनी बिजनेस की क्या स्थिति है, ये जानने के लिए अपन क्या करते हैं, अकाउंटिंग करते हैं। अब यहाँ पे क्या ऑब्जेक्टिव होता है, यहाँ पे यहाँ पे तो अपन को पता चल गया कि ये ऑब्जेक्टिव होता है, लेकिन यहाँ पे क्या ऑब्जेक्टिव होता है, अपन क्यों अकाउंटिंग कर रहे हैं और किस कौन सी अकाउंटिंग करेंगे, कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें। मैंने बोला यहाँ पे जो अपन वर्ड का यूज़ करेंगे वो कैपिटल यूज़ करेंगे। यहाँ कोई स्वामी नहीं होता, ना कोई अपन प्रॉफिट क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते हैं, या क्योंकि प्रॉफिट कमाएंगे नहीं तो डिस्ट्रीब्यूट कहाँ पे करेंगे, कौन से सदस्यों को करेंगे, ठीक है। तो मैंने बोला अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, ये कौन से कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। तो इसमें क्या होता है बेटा, आवश्यकता क्यों पड़ी, सबसे पहले अपन नीड क्यों पड़ी कि आप अकाउंटिंग क्यों कर रहे हैं अपन, सबसे पहले इसका रीज़न जानते हैं। तो इसमें अकाउंटिंग की ज़रूरत इसीलिए पड़ी, आज मैंने अगर कुछ डोनेट करा है किसी भी ट्रस्टी में तो मैं जानना चाहूँगी जो भी मैंने जिस ऑब्जेक्ट के लिए जो वहाँ पे मनी दी थी तो उन्होंने पूरा किया कि नहीं किया, यानी जो भी डोनेट जो डोनेट डोनेट करते हैं <coughs> जो भी डोनेट करते हैं, मैं ये जानना चाहेंगे कि जो उन्होंने डोनेशन दिया उन्होंने सही से यूज़ किया कि नहीं किया। तो यानी जो ऑब्जेक्टिव के लिए उन्होंने संस्था बनाई है वह सही से चल रही है कि नहीं चल रही है, इसीलिए क्या ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पे, यहाँ की तुलना में ज़्यादा अकाउंटिंग करने की ज़रूरत है, ज़्यादा पारदर्शी होने चाहिए यहाँ की अकाउंटिंग, ताकि लोगों को लगे हाँ भाई सोशल वेलफेयर के लिए काम हो रहा है। तो यहाँ पे तो अकाउंटिंग करना इसलिए ज़रूरी होगा क्योंकि डो डोनेटर ही जानना चाहते हैं कि वो डोनेशन किया है वह सही से यूज़ किया कि नहीं किया, ये तो समझ में आ गया। अब ये भी समझ में आ गया कि करनी है अकाउंटिंग, लेकिन कौन सी अकाउंटिंग करनी है, ये वाली अकाउंटिंग करनी है या फिर कुछ और है इसके अंदर। इसी बेस पे अपन दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर भी इसी की अकाउंटिंग करेंगे, डेबिट क्रेडिट के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, इसकी अकाउंटिंग करेंगे, जो अपन आगे की वीडियोस में सीखेंगे, ठीक है। और जैसे अब इसका तो क्या हो गया, मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट अर्न करना होता है, यानी यहाँ पर अपन क्या करेंगे, प्रॉफिट अर्न करने के लिए होती है और यहाँ नॉन प्रॉफिट अर्न करने के लिए होती है, ये समझ में आ गया। अब यहाँ पे अकाउंटिंग, यहाँ पे क्या बनता है बेटा, पहले जर्नल एंट्री करेंगे, ट्रायल बनाएंगे, वो सॉरी पहले लेज़र वो पहले जर्नल एंट्री करेंगे, देन उसके बाद में क्या बनाएंगे, लेज़र, फिर ट्रायल, फिर P and L and then final accounts बनाएंगे, P and L and balance sheet बनाएंगे, ठीक है। देन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कोई अपन ट्रायल जर्नल एंट्रीज करने नहीं बैठेंगे। यहाँ पे डायरेक्ट क्या बनती है, इसकी जो बुक्स होती है थ्री बुक्स होती है, कैश बुक बनाता है ये, और अपना जो मेंबर्स के रजिस्टर्स होते हैं ये रखता है, या फिर और कोई इन्फॉर्मेशन एंड जो एसेट्स अपन ने परचेज करी, यानी कोई अगर कोई भी ट्रस्ट बनाए तो उसका कोई ऑफिस वगैरह होता है तो वहाँ पे कुछ ना कुछ एसेट्स वगैरह होती है, तो उसके मेंटेन के लिए वो रजिस्टर रखता है। थ्री टाइप्स ऑफ रजिस्टर वगैरह रखता है। कोई यहाँ जर्नल वगैरह यहाँ पे कुछ भी नहीं करनी है अपन को। लेकिन यहाँ पे फाइनल अकाउंट बनते हैं। जो यहाँ पे क्या बनता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है, क्योंकि प्रॉफिट अर्न करने के लिए तो उनको जानना है कि आपके पास प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे क्या करते हैं अपन, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं। क्या बनाते हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं। अपन देखते हैं कि यहाँ पे तो क्या होता है, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, प्रॉफिट एंड लॉस से अपन को ये पता लग जाता है। लेकिन इनकम एंड एक्सपेंडिचर से अपन को क्या पता लगता है, सरप्लस या डेफिशिएंसी। ये आगे और अपन मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी। यहाँ पे मेरे को डिफरेंस बताना है इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा बता रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे भी अपन बैलेंस शीट क्रिएट करते हैं और यहाँ पे भी अपन क्या करते हैं, बैलेंस शीट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ तक समझ में आया। और इसमें कौन लगाता है पैसा, इसमें पैसा कौन लगाता है, जो भी जो भी ऑनर्स, जैसे सोल प्रोप्राइटर है तो नॉर्मली एक पर्सन लगाएगा, पार्टनरशिप है तो उसके पार्टनर्स लगाएंगे, अगर कोई कंपनी है तो उसके शेयर होल्डर्स में पैसा लगाएंगे। यहाँ पे पैसा कौन लगाता है, या तो सब्सक्राइबर्स होंगे या बाहर के कोई व्यक्ति जो डोनेट करना चाहता है, जिसकी इच्छा है तो वो डोनेशन कर सकता है, तो वो व्यक्ति NPO में पैसा लगाएगा। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस था। आप इसकी, ये सिर्फ थ्योरी पार्ट था, तो आप किसी भी बुक से इसको पढ़ सकते हैं। नॉर्मली एनसीईआरटी बुक से या नॉर्मली किसी भी बुक से आप पढ़ लो, डी के गोयल, जहाँ से भी आप, जो मैंने ये थ्योरी पढ़ाई है एक बार इसको रीड आउट करके आना, इसको रीड आउट कर लेना। देन अगर फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको अच्छे से वहाँ एक्सप्लेन कर दूँगी। अगर आपको लगता है कि मुझे बुक्स भी रेफ़र करनी चाहिए या बताना चाहिए, बुक्स को भी रीड आउट करके बताना चाहिए, तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में बता देना। मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं वीडियो मतलब बुक्स के साथ आपको पढ़ा दूँगी, ठीक है। तो thank you for watching my video.